नमस्कार दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है एज because आज हम डिस्कस करने वाले हैं इजिप्ट और इथोपिया के कॉन्फ्लिक्ट के बारे में, यानी कि नाइल कॉन्फ्लिक्ट के बारे में। देखो, हमें पता है दैट इजिप्ट और इथोपिया में साल 2011 से ही आपस में काफी ज्यादा कॉन्फ्लिक्ट चल रहे हैं। कई बार बैठ करके बात करने की भी कोशिश की है दोनों कंट्री ने, लेकिन अभी तक उनका जो इशू है वो रिजॉल्व नहीं हुआ है। ये जो इशू है ये किसी और चीज पर नहीं बल्कि हमारे लिए जो सबसे जरूरी चीज है, हमारे बॉडी के लिए जो सबसे जरूरी चीज है यानी कि वाटर, ये नाइल कॉन्फ्लिक्ट है, यानी कि पानी की लड़ाई है जो दोनों कंट्रीज में 2011 से चल रही है। तो आज का वीडियो में हम यही इशू को डिस्कस करने वाले हैं कि एक्चुअल में ये इशू है क्या और इसका रिजोल्यूशन कैसे हो सकता है, क्या-क्या चीजें इसमें चल रही है, क्या डेवलपमेंट्स हैं इसमें, ये इशू अराइज कहाँ से हुआ, ये सारी चीज आज हम इस वीडियो के अंदर देखने वाले हैं। But before starting the video, there is a big announcement from the theIAShub team that the theIAShub team has launched its Achievers Batch, और इस अचीवर्स बैच में हंड्रेड स्टूडेंट्स को सेलेक्ट किया जाएगा ऑल ओवर इंडिया से एक स्कॉलरशिप टेस्ट के बेसिस पर। इन हंड्रेड स्टूडेंट्स पर स्पेशल मेहनत और मेंटोरशिप दी जाएगी। जो बच्चे इस बैच में ज्वाइन करेंगे वो मेरे से डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं और डायरेक्टली मेंटोरशिप भी ले सकते हैं। इस बैच में सिक्सटी परसेंट तक का स्कॉलरशिप भी दिया जाएगा। जो बच्चे इस बैच को ज्वाइन करना चाहते हैं या इस बैच के बारे में ज्यादा जानकारी चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में हमने एक लिंक दिया है, उस लिंक पर जाकर के आप अपना फॉर्म फिल कर दीजिए, the IAShub team आपको रीच आउट कर लेगी। So now let's start the issue. देखो, पूरा नाइल कॉन्फ्लिक्ट या आप कह लो इजिप्ट और इथोपिया का इशू देखने के लिए पहले हम शुरुआत करते हैं इजिप्ट से और थोड़ा सा इजिप्ट की ज्योग्राफी को समझते हैं। देखो, अगर आप इजिप्ट की ज्योग्राफी को ध्यान से देखोगे तो ये जो बीच से ग्रीन वाली लाइन दिख रही है, ये बीच इजिप्ट से, बिल्कुल इजिप्ट के बीचों बीच से निकलती है nile river, और ये nile river egypt के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस रखती है। अगर आप इसके अलावा बाकी ईस्ट पा-, वेस्ट पार्ट में देखोगे तो वेस्ट पार्ट में सिर्फ और सिर्फ आपको डेजर्ट्स मिलेंगे, डिप्रेशंस मिलेंगे, सैंड्स ही मिलेगी। यहाँ पर इजिप्ट की पूरी ज्योग्राफी में डेजर्ट्स इतने ज्यादा है। दूसरी तरफ अगर आप देखोगे तो सिनाई पेनिनसुला है एंड उसके बाद ये सुएज कनाल है। तो एक तरीके से इजिप्ट की जो पूरी इकोनॉमी है वो दो तीन चीजों पर डिपेंड करती है, या आप कह लो तीन भी नहीं, दो चीजों पर डिपेंड करती है। एक तो nile river हो गई, दूसरा आपका सुएज कनाल हो गया। nile river और सुएज कनाल इजिप्ट के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है और सुएज कनाल से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट, क्योंकि सुएज कनाल पे अकेले इजिप्ट का आधिपत्य नहीं है, आपको पता होगा, ये अलग स्टोरी है सुएज कनाल की। मैंने एक पूरी इंडिपेंडेंट वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने कवर किया था कि एक्चुअल में सुएज कनाल कैसे बना था और उसके ऊपर कौन रूल करता है, कैसे कैसे डिवाइड होते हैं टैक्सेस, ये सारी चीजें उसमें डिस्कस की थी, आप देख लेना, मैं लिंक दे दूंगा उसका। तो सुएज कनाल भी अगर आप हटा दो तो nile river एकमात्र ऐसी रिवर है जिसके ऊपर पूरी जो इजिप्ट की इकोनॉमी है वो डिपेंड करती है। कई सारी फोटोग्राफ्स भी हैं जहां पर वो स्पेस से दिखाया गया है कि इजिप्ट के अराउंड इतनी बड़ी सिविलाइजेशन जो डेवलप हुई है वो स्पेस से दिखती है, because पूरा इजिप्ट खाली है और सिर्फ nile river के अराउंड पूरी उसकी पॉपुलेशन है वहां पर, क्योंकि जो नाइल डेल्टा है वहां का जो जमीन है वो काफी कल्टीवेबल है, तो बहुत सारे वहां पर क्रॉप्स उगते हैं, वहीं से सारा ट्रेड का भी चलता है। तो इस वजह से पूरी इजिप्ट की जो पॉपुलेशन है वो नाइल पर बहुत ज्यादा डिपेंडेंट है। ऑलमोस्ट 97% जो इजिप्ट की पॉपुलेशन है वो इसी रिवर के अराउंड बसी हुई है। ऑलमोस्ट समझ लो 110 मिलियन लोग इस nile river पर डिपेंडेंट हैं। तो अब आप इससे समझ पा रहे होंगे कि किस तरीके से इजिप्ट की डिपेंडेंस है nile river के ऊपर। तो अभी हमने इजिप्ट की डिपेंडेंस समझ ली nile river के ऊपर और nile river कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप कुछ फिगर्स अगर आप कुछ फिगर्स में देखोगे ना nile river पे डिपेंडेंस इजिप्ट की, तो आप समझ लो कि ऑलमोस्ट 97% जो इजिप्ट का फ्रेश वाटर है वो नाइल से निकल करके आता है। प्लस इजिप्ट का जो एनुअल कंजप्शन है वाटर का वो 80 बीसीएम है। बीसीएम मतलब होता है बिलियन क्यूबिक मीटर्स, और 80 बीसीएम में से ऑलमोस्ट 60 बीसीएम मतलब 55.5 बिलियन क्यूबिक मीटर्स जो पानी है वो अकेले नाइल से निकलता है। तो अब आप समझ सकते हो कि ऑलमोस्ट हाफ से भी ज्यादा पानी जो है इजिप्ट को वो नाइल से ही मिल रहा है। अब अगर मैं कह दूं कि नाइल का पानी मैं बंद करवा दूंगा तो इजिप्ट की का क्या हाल हो रहा होगा। तो बस अब यहीं से ये कॉन्फ्लिक्ट पूरा शुरू होता है। अब अगर आप nile river को देखोगे ना, बड़ी इंटरेस्टिंग सी एक रिवर है। nile river का ना ओरिजिन किसी को नहीं पता है कि ये ओरिजिनेट कहाँ से होती है। अफ्रीका की सबसे बड़ी नदी है, ओरिजिनेट कहाँ से होती है किसी को नहीं पता। ऑलमोस्ट कहा जाता है कि nile river जो है 10-12 कंट्रीज कवर करती है अफ्रीका की, बट मेजरली ये जो nile river बनती है वो इजिप्ट में हमको देखने को मिलती है। बट ये जो शुरुआत होती है nile river की वो दो मेन ट्रिब्यूटरीज मिलती हैं तब जाकर के nile river बनती है। एक ब्लू nile river ये ट्रिब्यूटरी बनती है, दूसरी व्हाइट nile river. ये दोनों ट्रिब्यूटरीज जब जाकर मिलती हैं तब ये जाकर के nile river बनती है और ये इजिप्ट से फ्लो होकर के मेडिटेरियन सी में जाकर के गिरती है। इसका जो रूट है ये साउथ टू नॉर्थ है, ठीक है, साउथ टू नॉर्थ ये फ्लो हो रही है। ज्यादातर आपने रिवर्स को देखा होगा कि ये नॉर्थ टू साउथ फ्लो होती है, बट ये रिवर जो है ये साउथ टू नॉर्थ फ्लो होती है और इसीलिए इजिप्ट का बहुत फायदा होता है क्योंकि डाउन स्ट्रीम पर, इसके डाउन स्ट्रीम पर इजिप्ट मौजूद है और इसीलिए इजिप्ट बहुत ज्यादा इसका पानी यूज करता है। वहां का डेल्टा जो है इजिप्ट का वो काफी कल्टिवेबल है, वहां पर काफी ज्यादा क्रॉप्स होते हैं। अब जो ये ब्लू nile river है ये ऑलमोस्ट इस nile river में सत्तर परसेंट पानी जो जाता है ये ब्लू nile river से जाता है। अब ये जो ब्लू nile river है, ऑलमोस्ट जो nile river में जितना पानी जाता है उसका सत्तर परसेंट इसी ब्लू nile river से निकलता है। और ये ब्लू nile river की अगर आप ओरिजिनेशन देखोगे तो ये ओरिजिनेट होता है इथोपिया के अंदर, इथोपिया कंट्री के अंदर। अब देखो एक इतनी इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी ब्लू nile river जो इतना ज्यादा पानी होल्ड करती है, जो सत्तर परसेंट पानी nile river को देती है, जो nile river एक पूरी कंट्री चला रही है इजिप्ट की, और जो ये ब्लू nile river शुरुआत होती है इसकी इथोपिया में। इथोपिया का अगर आप हाल देखोगे तो इथोपिया का हाल कुछ ऐसा है, इस फोटोग्राफ में आपको दिख रहा होगा, ये इथोपिया की फोटोग्राफ्स है जहां पर आप देख रहे हो कि पानी की जबरदस्त कमी है। यहाँ पर अभी भी कितने परिवार ऐसे हैं इथोपिया में जिनके पास इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, क्योंकि पूरी कंट्री में उतनी पावर जनरेशन ही नहीं है कि वो सबको पूरी अपने पूरे देश को इलेक्ट्रिसिटी दे पाए। ये हाल है इथोपिया का अभी ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में भी यही हाल है इथोपिया का। जबरदस्त पानी की कमी, सूखा पड़ जाता है, हर साल सूखा झेलना पड़ता है उस कंट्री को, हर साल वहां पर जो है पानी की कमी होती है, तो बहुत ज्यादा दिक्कतें हैं इथोपिया के अंदर में इसको लेकर के। अब सोचो ब्लू nile river जो कि nile river में सत्तर परसेंट पानी देती है अपना, जिस कंट्री से वो शुरू होती है उस कंट्री का हाल कुछ ऐसा है। तो जाहिर सी बात है कि उस कंट्री को लगेगा कि हमें कुछ करना चाहिए, हमें इस पानी को यूज करना चाहिए जो कि हमारी कंट्री से ही निकल रहा है।
तो देखो पहले ना इथोपिया में बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस थी। पहले क्या था कि वहां पर सिविल वॉर चलते थे, बहुत ज़्यादा सिविल वॉर चले बहुत टाइम तक, 2008 तक जाकर के ये सिविल वॉर चलते रहे। लेकिन 2008 में जब ये खत्म हो गया, वहां पर एक स्टेबल गवर्नमेंट आई, तो उस गवर्नमेंट ने सोचा कि हाँ हमें कुछ ऐसा प्रोजेक्ट लाना चाहिए, कुछ ऐसा करना चाहिए जिससे ताकि हम इस पानी को जो कि हमारे कंट्री से निकल रहा है, हम कम से कम इसको अपने लोगों के लिए यूज कर पाए, अपनी कंट्री के लिए यूज कर पाए। तो तब जाकर के 2011 में एक बहुत बड़ा इथोपिया ने, जिसको कहते हैं the great Ethiopian Renaissance dam. अब आपको ये रेनेसा शब्द देख के ही समझ में आ गया होगा कि कितना इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है इथोपिया के लिए। रेनेसा मतलब क्या होता है? रिवाइवल होता है कि जो कंट्री पूरा दब चुकी थी नीचे, उसका दोबारा से रिवाइवल होगा इस प्रोजेक्ट के थ्रू। बेसिकली क्या है, ये डैम बना रहे हैं ब्लू ब्लू nile river के बिल्कुल, जब ब्लू nile river निकल रही है इथोपिया से और इजिप्ट की तरफ जा रही है, मतलब जा करके मिल रही है व्हाइट नाइल के साथ यहाँ पर, उसके पहले जैसे ही ये इथोपिया से बाहर निकल रही है, यहाँ पर ये डैम बन रहा है। इसकी लोकेशन बहुत ही मैग्नानिमस, बहुत ही बड़ा डैम है ये। ऑलमोस्ट इसमें पांच बिलियन डॉलर्स लग रहे हैं। और ये डैम का जो रिजर्वॉयर है ना, सबसे खास बात उसकी रिजर्वॉयर है कि ये इसका रिजर्वॉयर इतना बड़ा है जिसको कंपेयर किया जाता है ग्रेटर लंदन से, कि ग्रेटर लंदन से भी बड़ा इस डैम का रिजर्वॉयर है और ये बहुत ज्यादा पानी होल्ड कर पाएगा। अब इससे फायदा ये होगा इथोपिया को कि इथोपिया की जो कंजम्पशन है अभी इलेक्ट्रिसिटी की, अगर देखा जाए जितनी पॉपुलेशन के हिसाब से, तो ऑलमोस्ट 4000 मेगावाट एनर्जी की इथोपिया को जरूरत है। बट अगर इथोपिया ये डैम बना देता है, 2011 से ये डैम बनना शुरू हो चुका है, 70% काम भी हो चुका है इस डैम का, तो अभी 4000 मेगावाट की इनको जरूरत है इलेक्ट्रिसिटी की, लेकिन ये डैम इनको जनरेट करके देगा 6000 मेगावाट ऑफ एनर्जी, जिसका मतलब ये है कि इनके पास सरप्लस एनर्जी होगी, पावर जनरेशन होगा, जिसको वो ये एक्सपोर्ट कर पाएंगे सूडान, साउथ सूडान जैसी कंट्री को, और वहां से भी पैसा कमा पाएंगे। प्लस जो ये रिजर्वॉयर होगा, जो ये डैम होगा, इसके अराउंड का जो डेल्टा होगा, वहां पर भी अपने पानी को यूज कर पाएंगे, क्रॉप्स कल्टीवेट करेंगे और इनकी जो पॉपुलेशन है वो अच्छे से इसके अराउंड रह सकेगी इथोपिया में, कम से कम लिवेबल कंडीशंस हो पाएंगे वहां पर, जो कि अभी बहुत बुरे हालात हैं वहां के। तो इसलिए डैम उनके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब आपको समझ में नहीं आ रहा होगा कि यार डैम बन तो रहा है और इथोपिया को बनाना भी चाहिए, बट इसमें इजिप्ट को क्या दिक्कत है? इजिप्ट को दिक्कत यह है कि जब ये डैम यहाँ पर बना देंगे तो 70% पानी जो जाता था नाइल में, जिससे पूरे इजिप्ट की पॉपुलेशन चल रही थी, इस डैम के बनने के बाद सिर्फ उसमें 20% पानी जाएगा और बहुत सारे जो इजिप्ट के शहर है वो बिल्कुल उजड़ जाएंगे, वो सूखा पड़ जाएगा वहां पर, क्योंकि वहां पर जितना तेजी से जो फ्लो था पानी का वो लेवल, वाटर लेवल कम हो जाएगा और वो ना उससे पावर जनरेशन कर पाएंगे, ना वहां पर कल्टीवेशन हो पाएगा। तो बहुत सारी जगहों पे इफेक्ट पड़ेगा इस चीज़ का, इसीलिए इजिप्ट इतना ज़्यादा परेशान है। ठीक है, जैसा कल मेन मैंने बताया था चाइना का कि चाइना सारा पानी जब रोक लेगा तो आगे लाओस और कंबोडिया पहुंचते पहुंचते पानी बहुत कम हो जाएगा और इसलिए वहां के लोग परेशान हो जाएंगे, सूख जाएंगी नदियां। वही सेम यहाँ पर भी होगा कि नदियां सूख जाएंगी और वहां के लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएंगे, यानी कि इजिप्ट के लोग। अब देखो इस डैम के बनने से इजिप्ट को सीधा सीधा नुकसान क्या, अगर आप फिगर्स में देखो तो इजिप्ट को 27.91 बीसीएम, जो कि 55.5 बीसीएम पानी अभी मिलता है नाइल से, वो 27.91 बीसीएम हो जाएगा। दैट मींस कि एकदम हाफ से भी ज़्यादा का लॉस हो जाएगा इजिप्ट के को, और इसीलिए इजिप्ट बहुत ज़्यादा परेशान है, इस इशू को रिजॉल्व करना चाहती है। 2011 में जब ये बैंड, ये डैम बनना शुरू हुआ था तो कई लेवल पर बात हुई, और इथोपिया तैयार भी है कि हम रिजर्वॉयर तो इतना बड़ा बनाया हमने, लेकिन हम इतना ज़्यादा पानी होल्ड नहीं करेंगे इसमें, हम कम पानी होल्ड करेंगे, जितना हमें यूज़ का है उतना ही पानी होल्ड करेंगे, बाकी पानी हम जाने देंगे, ठीक है। वो इस चीज़ के लिए तैयार है, बट इजिप्ट चाहता है कि वो एक रिटर्न एग्रीमेंट करे और इथोपिया रिटर्न एग्रीमेंट करने को तैयार नहीं है, क्योंकि उसको लगता है कि फ्यूचर में पता नहीं क्या सिचुएशन बने कि हमें कितना और पानी की ज़रूरत पड़ जाए। और इसीलिए इथोपिया और इजिप्ट के बीच में ये इशू चल रहा है। कई बार कोशिश की गई आपस में बैठ करके बात करने की, लेकिन अभी तक कोई नतीजा इसका नहीं निकला है। तो आई होप आपको ये पूरा इशू आज का समझ में आ गया होगा। I hope this video helps. तो आज के लिए इतना ही। Thank you and have a nice day.